पहली खबर उत्रप्रदेश के बहराईश से हैं बहराईश में तेज राफ्तार का कहर लगातार जारी है पिकप ने बाईश सवार को मारी टक कर उत्रपतेश के बहराईश में एक बार फिर तेज राफ्तार का कहर देखने को मिला है यहां पर गैराइच गोड़ा मार्क पर सेंट नॉबट स्कूल के पास एक तेज रफ़तार पिक अप वहां ने बाइट सवार को ठोकर मार दे जिससे एक व्यप्ति की मौके पर ही मौत हो गए जबकि दूसरा गंभी रूप से घायर है जिसका एलाज सगर अस्पताल में चल रहा है आपको बता दे कि मौके से पिक अप चालप वहां लेकर फरार हो गया घटा की जानकारी देते हुए सीओ सिटी टी अंदूबे ने बताया कि कोटवाली द्याद चितर में सेंट नर्वेट स्कूल के पास एक तेज रफ्ता पिक अप ने बाइक सवार को ठोकर मार दे जिसमें एक बाइक सवार की मौके पर ही मौत हो गई है पैज़नों को सूचना दे दी गई है तता शब को आवश्यक कारवाई के लिए पश्चात पीम के लिए भेज दिया गया है सेंट नर्वेट स्कूल के पास मोटर साइकल और पिक अप का एक्सिजन्ट हो गया है सूचना मिलने पर पिसकोत वाली देहाद की पुलिस मौके पर पहुँचकर धायल मोटर साइकल चालक को जिला हास्पितल पहुँचाया जहां डेक्टरों ने मृत भुसित कर दिया है गरवालों को सूचना दे दी गई है डिलबाडी को उशक कारवाई की पस्चात पीजा में दुरवाना किया गया है आगे की विधिक कारवाई की जा रहे है खबर यूपी के हाधिरस से जाकोर्णा वैक्सिन का ड्रायरेंट शुरू कर दिया गया है उत्रपिदेश में कोरोना वैक्सिनेशन के ट्रायरेंट के दौरान प्राथमिक स्वासिकेंद्र मुरसान और सासनी का जाइन्ट मजिस्ट्रेड ने ओचट ने रिक्षन किया दौरान सभी स्वासिकर्मियों की ट्रेनिंग सही पाई गया साथी कोविन एप पूरी तरह से ठीक तरह पाया गया SMS नोटिफिकेशन ठीक तरीके से कार्य करता पाया गया कॉलसन पूरी तरह क्रियाशीर एवं CCTV लगे हुए पाया गया यालि सभी सुविधायें सही पाई गई है वाई सामदायित स्वासिकेदर पर निरिचन के दारान WHO के नोडल अधिकारी भी उपास्तेत रहे आपको बदा दें कि UP के हाथिरस में कोरोना वैक्सीन का ड्रायरन शुरू है उत्रपदेश में कोरोना वैक्शिनेसन के ट्रायरन के दारान प्रातमित स्वासिकेदर मुरसान और सासनी का जॉइंट मजिस्टेट ने ओचक निरिक्षन किया अज़रान सभी स्वासिकर्वियों की ट्रेनिंग सही पाई गई साथी सारी व्यवास्ताय भी सही रूप से पाई गई वाई सामगर इस साथ सिकेंद पर निलेक्शन के दौरान डवल अचो के नोडल अधिकारी भी वहाँ पर उपस्तित रहे खबर यूपी के शाह जाहाँपूर से यूपी के शाह जाहाँपूर में कोरोना वैक्सीन का ड्रायरेंड डेमो किया विया है चाह जगों पर कोरोना के टीके का ड्राइरंड यूपी के शाज़ाँपुर में कोरोना वाइरस वैक्सीन का ड्राइरंड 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 ड प्रत्य एक जगह पर 25-25 लोगों के उपर ड्रायरेन किया गया इसकी खास बात यह रही कि या ड्रायरेन उसी तरह से किया गया था कि वास्तविक रूप में जब ठीका लगेगा तो किन-किन बातों का ध्यान वर्खा जाना है ठीके के लगने के बाद यदि कोई साइड एफेक्ट होता है तो किस-किस दवाई का प्रयोग करना है या इंजेक्शन दिया जाना है मरीज बने डॉक्टरों के उपर ड्रायरेन कि दौरान पूरा हतियाद बढ़ता गया या दकी उनका ब्लेट प्रेशर और पल्स रेट भी लगातार चाकी गए आज हमारी ड्रायरेन चलना है इसमें समय से सारी जबहों पर वैक्शीन पहुच गई है अर्ण पर जिनको लगना है वैक्शीन इसे साद्ट सर्फ़ नहीं करमचारी तयनात हो गये हैú और वह अनना शुरू हो गये और उनको सब्सक्षव पहले तो जहां पर वैसिनेशन रूम है वेटिंग रूम में से पहले कर रह साद्स पहले जो वैसिनेशन वो देखते हैं उसको आयद पर देख लेते हैं कि हमारे उसे रिस्केशन विकाल के सभी दूथों पर लिस्ट व्यू प्रब हैं लिस्ट से मैज कर ले रहा हैं खबा यूपी के फिरोजाबाद से है फिरोजाबाद पहुँचे कैबिनेट मंत्री राजिंद्र गौतब आप कर रहा है यूपी चुनाओं की लगातार तयारिया उत्रपदेश में आपके 2022 में चुनाओं लड़ने के अलान के बाद मानो उत्रपदेश की राजनीती में भूचाल आ गया है इसी कड़े में आबाद्ली पार्टी के कैबिनेट मंत्री राजिंद्र पाल गौतम सुहानगरी फिरोजाबाद पहुँचे जहां आबाद्ली पार्टी के पुराने कारकरताओं ने पूर्व संग्टन सायोजक गंगा पुतर राकेश यादा के नेत्रत में कैबिनेट मंत्री राजिंद्र पाल गौतम का जोशीला स्वागत किया ज़रान आपके उतर प्रदेश सचिव नूर मोहमत सिद्गी के साथ में पुरानी आपकारकरता भी मौजूद रहे जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आम आदनी पार्टी दोरा आधिकारिक गोशना 2022 के चुनाओं को लेकर की गई है इसके बाद लगातार उतर प्रदेश में आम आदनी पार्टी के नेता सक्री होने लगे हैं सुहार नगरी फिरोजबाद की सरजमी पर आम आदनी पार्टी के कैडिनेट मंत्री राजियत रपाल गौतम पहुंचे जिनका पूर्व संगितान संयोजट दंगा पुत्र राकेश यादो के नेत्रत में जोशीला स्वागत आमादनी पार्टी के पुराने कारिकरताओ द्वारा किया गया जोशीला स्वागत के साथ साथ जोशीले नारे लगाए जोशीले जी ना यहां कोई मैला सुरख्टी ते ना दनिच ते ना पिट्रे बर्टी ना रामाद ते ना यहां को अच्छे स्कूल है ना अच्छे अस्पताल है और पूरी तरीके से जंगल राज है पुलिस तक को पीजेटी के गुंडे ठाने मों घुसके फीट देते तो अब जो चुनाव आ रहा है जिरा पंचायत का उससे हम लोग सुरुवात कर रहे हैं पुराने वाले 2022 ना अमादी पांट्टी के उत्रप्रेश सरकार बनेगी खबर यूपी के गोंडा से है यूपी के गोंडा में आरूपी ने नाबालिक के साथ दुशकर्म की वारदात को अंजाम दिया मालग अतार अपनी बच्ची के लिए न्याय की गुहार कर रही है उद्रप्रदेश के गोड़ा में शरुसार कर देने वाला मामला सामने आया है नावालिक लड़की के साथ गाउं के रहने वाले तीन युवकों ने मिलकर बारी-बारी से गैंगरेप किया गर्टा को अंजाम देने वाले आरोपी अपने पैसे के दम पर पुलिस की साथ गाट से मामले को दबाने की कोशिश में जुटे है माना जा रहा है कि पुलिस की मिली भगत से मामले को मारपीड का मुकदमा लगा कर दबाने की कोशिश की जा रही है आपको बदाने पूरा मामला धानेपुर में आता है जहाँ एक नाबालिक लड़की के साथ वही गाउं के रहने वाले बेरहं यूउकों ने घाल में गुजकर कई बार दुशकरों को अंजाम दिया है पीड़का की मा धाने पूर धाने की चकर काट कर ठक हार गई है लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुए जसके बाद स्पी ऑफिस पहुँचकर कप्तान चाहप से न्याय की गुहार लगाने पहुचे सबसे बड़ा सवाल यह है कि यूपी में महिला उत्पीडर को देखते हुए मिशन शक्ती मिशन का क्या मतलब रह गया है वही आरोपी कारून को ताकत में रखकर खुलयाम रेप जैसी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं और पुलिस हाथ पर हाथ रखकर बैटी हुई है खबर यूपी के जहासी से है यूपी के जहासी में किनर सम्मेलन में दिखी देश की एकता उधरपदेश के जहासी में हुआ अखियलबारती मंगला मुखी किनर सम्मेलन में देश की एकता और अखंडता के साथ साथ कुरोना महामारी साथी समाज की कुशाली के लिए डोन लगाडों के साथ तोड़ी फते पर पहुंचे वहीं कलश यात्रा के बाद मंदिल में ध्वज और घंटा चढ़ाया साथ ही मजार पर चादर चढ़ायी गए कलश यात्रा में किन्न समाज के लोग सिर पर चान्दी का कलश रख कर शोभा यात्रा के बीचो बीच चल कर आकर्शन का केंदर है कलशों में गंगा जल भर कर नगर में ब्रहमण किया गया कलश यात्र में सैपडो किननर अपनी बेशगूशा में सज कर फिल्मी दुनों की संगीत पर जम करना चे नगर गुरसराय सहित तोड़ी फतेपुर में जगर जगर लोगों ने किननर समाज की कलश यात्र का भविता से स्वागत किया कलश यात्रा के दोरान किंदर समाज के लोगों के अलावा आंग जनता में भी काफी उत्साह देखने को मिला वही आपको बता दे कि चारों तरफ खुशहाली के बातावरण के बीच कलश यात्रा में किंदर उने रित कर चार चांद लगा दे नगर में अखिल भारती मंगला मुखी किंदर समाज समीलन वारा आयोजित एक सप्ता का आयोजन पूरी भावविता के साथ मना जा रहा है किनर समाज वारा आयोजित कारिक्रम को किनर समाज के लोग अपने गुरुओं की याद में उपासित गुरुओं के मारदर्शन में पूरी उत्साह पूर्वक मना रहे हैं और विश्यके सुप शांती और कोरोना महामारी को भागाने की कामना कर रहे हैं नगर की एक वाधिका में चल रहे समेलन में जहां पर विबिन तरह की आयोजिनों को बड़े उत्साह के साथ मनाने में लगे हुए हैं समेलन की आयोजक, पपू किनर हाजी, हाकिम नायक किनर बुरसराय, संतोशी किनर टेडी फतेपुर, मुम्ताज किनर बंगरा ने बताया कि किनर समाज के लोग नाचने गाने के साथ समेलन को भाग बना रहे हैं जोरान सैपलों की संख्या में किनर बहाँ पर उपास्तेद है ह हमारी बंच करें हैं हमारे पूरे देश से पूरे जल्दी से से जल्दी से जल्दी जाका खबार थे कोशीनेगर से, थे कोशीनेगर में यूपे पुलिस बर गाउवालों का बोर्बाला दिखा उद्रपदेश के कुशी नगर में न्यायाले के आदेश का अनुपालन कराने गई पुलिस पर गाउं अलों ने अचानक हमला कर दिया आपको बता दें कि जमीनी विवाद में सिवल न्यायाले के आदेश का अनुपालन कराने गई थी पुलिस नयाले ने एक पक्ष की जमीन पर विपक्ष दोरा किये जा रहे हैं अवैद हस्तक शेप को रोकने का आदेश दिया था SGM दोरा देए आदेश पर नयाले की आदेश का अनुपालन कराने गई पुलिस पर अचानक हमला हो गया जिजरान गवालों ने पुलिस को दोड़ा दोड़ा कर पीटा इसी के साथ आज की मुर्टिम में आपके लिए तादेश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देख से रहे हैं विए स्टार न्यूस नमस्कार